और जो बहार से लुटे रहाते हैं उनमें संगर्स चलते हैं तो संगर्स में हर चीज लुटे रहा अपनी तरफ करता है चाहे वो कल्चर है चाहे वो फेस्टिवल है चाहे जिस भी चीज़ से आमदनी जन्माष्ट में जो यह महिना सावन के बाद आता है भादों का यानि भद्ध माने भद्ध माने होता है अच्छा इसका जो आठवा दिन है उसको तो बोलते हैं अठमी बाद में संस्काइब करके अठमाने आठ होता है पाली में जो संख्या है उसमें जो आठवा नंबर है उसको अठ बोलते हैं अठ पोगल्ला यानि कि आठ लोग यह हम बारबार पढ़ते हैं इसको संस्काइब करके इस में शेश रिप व्वाला जोडा गया उसको अठ से अस्ट किया इश six hour हमारा नहीं है शर्जाम वाला शे भे हमारा नहीं है है यह पाली को खतम करने के लिए बहु को बदने के लिए और सब्दो को बदने के लिए उनके अर्थ है उनको बोलते हैं संसकार किया गया संसकारित की गई और अंग्रे जी में संसकारित का मतलब होता है चेंज किया गया वैसे साधान रूप से कोई कह सकता है और बाकी जो प्राकर्टि भासा है वो अपने आप बदलती रहती है पर उसको संसकारित नहीं बोलते हैं जो की जाती है मनुस्य जिसको जानबूश के बदलता है उसको संसकारित बोला जाता है रूसी को संसकत बोलते हैं संस्क्रत या संक्कत पाली में बोलेंगे संक्कत ऐसी भासाएं लाखों हैं जैसे उर्दू भी एक ऐसी भासा है जिस उर्दू में जो पाली भासा है और जो अर्बी भासा है दो भासा है उसमें मिलाई गई है और जो तीसरी भासा बनी है वो उर्दू में बनी है और वो संसकत के नाम से जाने जाती है उर्दू भी संसकत है और जो ये पाली का और पाली में जो मिलाया गया है जो खास तोर से जो उपर से शे वाले लोग आये थे शल्जम वाले लोग आये थे जिनकी हाँ शे कही तरह का बोला जाता है शटकन बोला जाता है जो उन्होंने इसमें म अठमी का मतलब है अठमी ली के अंदर दो अठमी आती है यानि आठ वा दिन पुराना जो कलंडर है कि कलंडर एक से लेकित पंदवे दिन दिन तरफ चलता है जो एक आता है स्टार पुर्ण بशर्ण dan visitors 24 चलते हैं और फिर जो फंदरमा दिन माता है तो प्र अमावस आती है associates यह हमारा पुराना पाली का कलंडर है इसलिए सारी अठमी और सारी पुर्ण मासी और सारी जो आउमावस है वो बड़ी famous रही है अठमी छास तौर से इसलिए रही है त्वाप को सीखने में वो अठांग एक मार्क यानि आठ अंग वाले मार्क को सीखते थे तो एक दिन में एक अंग के मार्क को सीखते थे और एक दिन में जैसे सम्यक वाचा है यानि सम्यक बोलना है सम्यक द्रश्टी है सम्यक देखना है सम्यक कम है सम्यक कार है सम्यक आजीवी का है सम् नौबे दिन की करते थे को डोबड़े एक मार्श में आता है और एक आता है आक्टूबर में यह इसे लिए बड़ी framoss कि ईओ तो किसी का जनम अगर आत्वे दिन होता है तो इसको कहते हैं जनम अठ्मी यानिकि को जड़म हुआ किसी भी चीज़ का चाहे कोई कार रहे है और चाहे कोई मनुस्य है कोई बच्चा पैदा हुआ है तो जनम अठ्मी और कोई अगर काला व्यक्ति पैदा हो कोई काला बच्चा पैदा हो कोई काला नागवंसी पैदा हो और उसने बहुत बड़ा काम किया हो तो उसके नाम के माली में बोलते हैं कढ़ें माने को बाद में सनस्काइट करकेस इंद बनाया गया कणहिया भी बोलते है कझंहिया कव बना काना कान लुका को दधार बद इसको संस्काइट करके यह साराуса तो कणहें और यह सारे सब तो जो अप भ्रंस हैं यह कणहें के हैं पर जो क्रश्ण जो बनाया है एक तो उसमें आधा रह लगा दिया और एक उसमें स्रट्पॉन वाला से लगा दिया यह पूरा संस्काइप कर दिया पूरा बदल दिया और उसकी कहानी भी पूरी बदल दिय क् simplicity के नाम से उसका कोई evidence नहीं मिलता उसका कोई सबूट नहीं को ещё कप की ना उसके date है ना उसका इस्तान है उसका कुछ नहीं पता और ना उसके लिखने वाले हैं उन्हां का पता है उनका उनका पॉन्ज हैं पर जो तो काले को कढ़े बोलते है क्रिश्टन बोलते है और जो मौरिय है यानि कि मौर का पंक लगा लगाता है जो मौरिय है तो कोई मौरिय है कोई काला है और वो नाग के साथ खेलता है उसका टोटम नाग है इसलिए नाग वनसी है और उस नाग के जो फन है जिसके ओपर वो नास काता है कैसा दुर्गम काम करता है लोगों को गौत्व के धंव का वर्धन सिखाता है वर्धन माने बढ़ाना है और गौ माने गौत्म जहां भी गौफ लग जाए ध्यान रखना पाली में गाये को धेनु मोलते हैं और पाली के अंदर पूरे साहित्य में, बुद्ध के पूरे साहित्य में गाय की कोई महिमा नहीं है, गाय का कोई जिक्र नहीं है, वहां सारे जानवर बरावर है, चाए वो महीस है, चाए वो गाय है, चाए वो शेर है, चाए वो कोई भी जानवर है, चाए हाती है, उन सब का वहां बरावर मान स मान हैं पूरे पालिस हैत्ते में जानवरों का वर्गी करना नहीं है जानवरों में कोई नहीं है जानवरों में कोई भेदबाब नहीं है बुद्ध ने सारे जानवरों की रक्षा के लिए कहा है सबी और जो सफेद चम्री के जानवर होते हैं वो पहाडों से आते हैं और जो डार चम्री के यानि काली चम्री के जानवर होते हैं वो नीचे से आते हैं साउट से और मध्धे भारत से और यह जो उपर तक का एरिया जहां पहाड़ स्टार्ट नहीं होते क्योंकि ठंड में ज उसनी ज्यादा होती है, गर्मी ज्यादा होती है, वहां सारे जानवर की बात छोड़ो, मनुष से भी काले मिलते हैं, उनके बाल भी काले मिलते हैं, जबकि जो पहाड़ी अरिया पर रहते हैं, उनकी चम्री भी सफ़द होती हैं, उनके बाल भी सफ़द होती हैं, ये जो बाय गौतम बुद्ध का योग सीखा, योग का मतलब है जोड़ना, योज का मतलब भी जोड़ना है और योग का मतलब भी जोड़ना है, क्या जोड़ता है, वो जोड़ता है गौतम बुद्ध की अच्छाईयां, उनको सिखाता है अच्छाईयां, उसको कहते हैं योग करो, योग का मतलब पुराने समय में किसी भी हालत में सरीर का टेड़ा-मेड़ा करना नहीं है क्या सरीर को कभी उंट की तरह कभी गाय की तरह कभी शेर की तरह कभी हिरं की तरह पोजिशन में लेके आना ये बाद में भिकों ने इजाद किया था जब भिकों यहां से चलना सुरू हुए पहाडुपे. तो उन्होंने कुंकफु आर्ट जो सीखिई, जब वो यहां से जाने लगे, तो वो आर्ट उन्होंने सीखिए, पर सरीर को çar को टेड़ा मेड़ा करने को योग नहीं होते है, योग मानिये होता है, जोड़ना, योग क्या है क्या जोडा उसका क्या फंठाया तो उसको प्ल इसलिए बाद में जो हम बच्छों को सिकाते हैं दो और लगवली परवत का सबसे आखिया सिरा है जो लगबक जिसकी पैदि आठ किलोमीटर की है याि एक चक्र लगाँगे तो लगबक साथ-ाठ किलोमीटर की चक्र वह ए्ट आ है उसी परवत का नाम गोवर्धन आज के समएं बोलते हैं परवव ना और गोतम की इस धन को को मांदे होता circuit और अब माने होता है धम यानि गौतम का सबसे स्रिष्ट धम वहां सिखा जाता था और वड़न का मतलब है बढ़ाने वाला कोई भी आदमी थोड़ा सा भी दिमाग लगा कि यह सोच सकता है कि जिस परवत पे ना पानी है कोई जील तो वहां है नहीं नहीं पेड़ उपके हैं वहां प गाय के वर्धन वाला परवत तो उस गोवर्धन परवत पे कोई गाय को कैसे पाल்लेगा क्यों कोई गर्मी में ले के उपड़ जाएगा फिर पानी लेकर जाएगा फिर चारा लेकर जाएगा वहां बांदरे में परवत ढूंडे जाते हैं, एकांत में मैदान ढूंडे जाते हैं, एकांत में उंची जगे ढूंडे जाती हैं, और एकांत में जंगल ढूंडे जाते हैं, जहां कोई डिस्टर्म ना करे, खुद भी डिस्टर्मेंस ना हो, किसी को परशान ना हो, और जो सीखने वाल हुआ है उस पे तो वो सारे चिल्व जो बिलते हैं वो बुद्ध के मिलते हैं और वो एक पहाड़ी है वो पहाड़ी है जिस पे बीस पच्चिस तीस मेंट लगते हैं बसको जाने में और उस पहाड़ी पर कुछ पैदावार नहीं होती है काफी बड़ा पहाड़ है वो और व जगड़ा वहां रहता है कि यह बॉध्धों की साइट है या यह ज्यॐन जगड़ा है। इन दोनों के लावा तीसरे की वो साइट नहीं है इसलिए तिरू माला तिरू अरंपुलिन जो भी है वो इन दोनों की आती है और दोनों इमहा समण है वो जंगल में है इसलिए आपने देखा हुगा कि बुद्ध गिज़कूट परवत पर रहा करते थे जो गिद्ध की तरह जिसकी शेप थी ऐसे परवत पर रहा करते थे जिसको बिज़कूट परवन पूते थे गिद्ध को पुरानी भासा में गिज़ बोलते हैं और यह जितने भी ऊपर टेंपल आपको मिलेंगे आज की समय चाया वो केदानाथ है चाया बदीनाथ है चाया कोई सारी नाथ नाथ फले लोग उननी से चाया इक पर यह इन उपर के पहाड़ों को को मतलब है अपने ज्याति को अपने जनम को देखना जाती माने जनम होता है जनम को देखना सिखाना विपसना करना तो नगर कोट की देवी और नगर कोट के देवता फेमस है देवी का मतलब है कि जो आपको नगर सिखा रही है जो आपको बता रही है वो नगर कोट है तो नगर कोट जो होता था सारे सा उपर के सिखर होते थे वहां पर विपसना साधना सिखाई जाते थी इसलिए हमारे लोग आज भी उन जगे जाते हैं जहां नगर कोट की देवी यानि कि सिखाने वाली कोई ऐसी महिला या नगर कोट का देवता कोई सिखाने वाला रहा है यह हमाचर प्रदेश के दर भी नग परवत जाता है कि वहां उस कृपधन नाम के व्यक्ति ने एक उंगली पर पूरा परवत उठा दिया इसका मतलब है कि वो बुद्ध का कोई ऐसा भिकू रहा होगा जिसने अकेले ही उस परवत पर पूरा धंब सिखाने का बोज उठाया होगा क्योंकि गौतम के धंब को सिखा रहा है तो गौवरंग है गौवरंग से गोबर कर दिया और जो पूरा पूरा सिस्टम है नागवन सी होगा वो अकिला काम कर रहा है और उसके पास में वन भी है जो वन्दा वन है वन्दा वन यानि वन्दा मी करने वाले जो वन है जहां पर बुद्ध बुद्ध की स्टेश्यों निकल दे और जो वहाँ पर एक संगराले है जब भी कोई मत्रा जाए तो जा के देखें क्योंकि वह पूरी की पूरी जो नगरी है जो पूरा पूरा जो थाम है वो कोई बड़ी युनिविस्टी रही है जहांपर बुद्ध के योग को बुद्ध के दर्सन को सिखाय जाता था इसलिए जो कृष्ण के जो पद आते हैं और जो लोगों ने लिखे हैं वो योग के उपड़े हैं और योग का मतलब है अच्छाईयों को जोड़ना और बुराईयों को घटाना इसको योग योग बोलते हैं तो योग अभ्यास का मतलब है अच्छाईयों को जोड़ने का जो योगी हैं वो सारे के सारे विक्कों के अलग से नाम पड़े हुए यानि ये जिनको हम योगी कहते हैं जो अच्छा जोडने वाले हैं वो विक्कों के लक्ष नाम है पर परमपरायज और जो काम है विक्कों का और जो भंतों का वो धीद्रे बदलता गया और उनको संस्का होने से वहाँ पर जो योग है जो उस परवत पर जाना चाहिए जो वहाँ विपस्ना साधना करना चाहिए उसे तो लोग भूल गए और जैसा कि हम ऐसा यह होता है कि जब भी कोई चीज बड़ी फेमस होती है तो लोग उसका इजी रास्ता ढूंके धंदा बना लेते हैं तो भी लोगोंने कहा कि अचा विपस्ना साधना करने आये हो तो चकल लगा लो और हो गया काम बस यहीं तो परवत में होता था एक चकला लिया तो जो आल जा यही ठीक जो गंगा Jurassic लो जाते हैं जान जब ठंड़ा पानी होता है तो उनको कहती अन्हा नही आग कोई बात असनाब ऐसा वो स्नान करते हैं और ऐसा ही जो कुरुखेत है जो थने सर है हर्याने के अदर वहां भी बहुत बड़ी यूनिवस्टी रही है बहुत धोकी पूरा-पूरा शहर रहा है वहां भी जब उस यूनिवस्टी को दवाया गया और गड़ा खुद के पानी भरा गया त चाहिए वह कहीं भी कोई भी परंपरा रही है वह सारी परंपरा बॉद्धो की रही है या महासमण महाविर जैन की रही है और वह सारी परंपराएं पानी के पास रही है क्योंकि पानी पहले चाहिए अगर कहीं हजार दो हजार लाग दो लाग मनुस्टे होते हैं तो उनकी विवस्ता प्राषीलिकाल में कैसे होगी आज के समय तो मिनिस्टी है वाटर की है पैसा है संसादन है तो आज के समय तो मिला आप कहीं भी लगा लोта Grülle से पानी आ जाएगा बोरिंग से आ जा जाएगा सब्षीस से आ जाएगा पर पुराने समय में कहीं अगर आपने पर बहता हुआ पानी होना चाहिए ताकि सब को नहाने के लिए पीने के लिए पानी की कोई कमी न रहे और दूसरी सर्थ यह है कि महां मैदान होना चाहिए मैदान ना भी हो तो जंगल में चल सकता है और वहां खाना आसपास होना चाहिए तो जितने भी लोगों के जो सेंटर हुआ करते थे पुराली समय में बुद्ध के बाद जो बने वो पानी की जगे और शहर के पास बनते थे ताकि खाना शहर से लोग शहर से आते रहें और पानी वहां से मिलता रहे और एकांथ भी रहे यह तीन सटे उती पानी खाना और एकांथ इसलिए वो सब आपको जितने यह परंपरा है कि जहां खुटिया बनी है या जिनको आज आस्रम बोलते हैं वो सारे की सारी परंपरा वहां से बनी है तो जो व्यक्ति का जनम आठवे दिन हुआ उस व्यक्ति ने इतना बड़ा काम किया अकेले पूरा पब्बत पर जितनी काम होता था पूरी यूनिवर् वो ने उस व्यक्ति की पूजा, पाठ, मंदिर, नाम और उसकी इस्तुति में गयन कनिसू किये और उससे फाइदा होता है फाइदा ऐसे होता है कि जैसे डॉक्तर अंबेटकर के नाम से आज के समय बहुत साए लोग अपना घर चला रहे हैं उनका कहीं इखटा करने से या अंबेटकर की बात को मानने से कोई लेंदा नहीं है और वो आप से लड़ने बैठ जाएंगे अगर आपने यह कह दिया कि बहुत बड़े बड़े जो भिकु हुए है या बुद हुए है या बाद में जो लोग हमारे संता है और उनके नाम पे जो आसरम और जो काम और खान करके नाम पे चल रहा है यह आपको दिखाई नहीं दे रहा है पर इस पर स्टैबल गुल 29 लाख संधर बनाने के लिए डॉक्टर अंबीटकर ने कभी नहीं कहा पर साही लोग परचें लेके आ जाते हैं साही लोग काम करते हैं साही लोग घंदा करते हैं आप उनसे कुछ क कि यह बकवास करते रहते हैं पर सामने लड़न नहीं आता कोई यह करने नहीं आता अरे तुम इतने सारे संधरनों को तुम बावा साप के इतने सारे लोगों को बुद्ध के इतने सारे लोगों को एक साथ ऐसे बोलते हो सब को बोलते हो कोई आये तो सही कोई नहीं आएग नहीं पता बुद्ध ने कब कहा कि मेरे परिवार बाद आना चाहिए बता डॉक्ट्टर अम्बिटकर ने कब कहा कि आर्पाइए पचास टुक्ड़े कर देना और जवाब यह पूछोगे कि आपको जब वही सामाजी काम करना था एक संग्ठन में तो आप उस संग्ठन को सु ड़्जासत हैं कि आप की से कुछो को अगर समता संग्ठन पसंद नहीं आया था तो चो चलाता क्यों में अलग क्यों बनाते हैं आगर माल्व तेरी बात नहीं बनी वहां पर तिरा जगडरा वहां पर हो गया तो तो घोव बना सामने के लिए किसी की हिम्मत नहीं कि अलब जाएंगे और वो आपको पीछेar करेंगे सामने नहीं के हमत सामने आने के लिए किसी के हमत शलिए इस पॉर्टल पर आज कोई नहीं आता हम खूक चलातें हैं आओ बगिए महिला महिला के कान में बोलेगी अरे वैसा हुआ ऐसा हुआ वैसा हुआ पर کیا हुआ है alluded के सामने नहीं बताता सामने नहीं आता एक बजरुगा आदमी जिसने पूरे जीवन का expense किया है उसने मेरे को phone किया और वो पुराना हमारा साथ ही रहा था तो मैंने उसे कहा कि भाई तुम ये जो लोग यहां जो तुम इस तरह की बाते करते हो जो ten golden rule के खिलाफ होती है ये क्या चक्क्र है क्या नहीं है तो उन्होंने हसते हुए कहा कि देखो सु आप उसके कही नहीं है और मैं ये भी जानता हूं कि जो लोग यहां से दो चार पांच गए हैं उन लोगों का कोई भी यह जो नियम है उनको पालन करने की कोई हिम्मत भी नहीं है और उनकी अपने अपने स्वार्थ है और आप जो कहते हो बार बार के आजाओ सामने करेगा पर उनको कुछ ना कुछ बनना है उनके कुछ ना कुछ लालच है इसलिए वो अपने लालचों के कारण गए हुए है यह बात बल्कुत सच है इसलिए समर संग अपने आप चलता है अपने आप चलता है इसे कुछ चलाता नहीं है पहले भी अपने आप चलता था अब मत्रा वहाँ पे क्रिशन के लिए जाते हैं पर किसी को पता नहीं है क्रिशन की रास लीला वहाँ जा होती है पर जो क्रिशन की राग लीला थी यानि राग को दूर करने की लीला थी उसे पूरी जानता राग को रास में बदल दिया रास और राग एक ही सब्द है क्योंकि रा में भी मज़ा आता है और राग में भी मज़ा आता है पर राग अगर कहोगे तो पाली हो जाएगा बुद्ध हो जाएगा और अगर रास कहोगे रास रंग कहोगे तो वो फिर संस्कायत हो जाएगा तो लोगों को समझ में नहीं आएगा क्योंकि जब किसी को रस आता है तो फ चाहिए और चाहिए इसको राग बोलते हैं इसको राग लग गया और राग कोई रोग राग से रोग बना है अरे इसको बीमारी हो गई इसको चाहिए चाहिए कि बीमारी हो गई ये पैसा ही पैसा चाहता है पैसा पैसा चाहता है पोश्टी पोश्ट चाहता है पदी पद चा हैं उनको वहां बुद्ध का दसन नहीं मिसकता हां म्यूजियम में जाओगे तो आपको यकीन तो हो जाएगा कि ये बुद्ध की नगरी है इसका नाम भी मत्रा है कुछ इसको मौत्हिरा बोलते हैं कुछ इसको महा थेरा बोलते हैं कुछ इसको थेरा बोलते हैं क्योंकि इसमें थे लगा हुआ है और मैं लगा हुआ है इसलिए ये महा थेरा मथेरा से काफी मिलती जूटी है और महा थेरा जो होता है वो बुद्ध का वो भिकू होता है जिसको 20 साल कम से कम काम करते करते expense हो जाता है उसके बाद उसको महा माने बड़ा और थेरा माने जो सिखाता है जो भिक्व होता है उसको तो यह सारी की सारी चीज़ें जन्माजची में बारे में इसलिए पुराना festival और पुराने जितने फेस्टिवल हैं वो भारत के festival हैं इस बात को सब को याद रखना चाहिए अच्छी तरह से बार बार बताना चाहिए कि जिस देश के लोग होते हैं और जितनी भी परंपराएं कल्चर होती हैं वो उन देशों की होती है भले चाहे वो बदली हुई हो चाहे वो भले किसी और के नाम से जाने जाती हो पर उनकी जड़े उस साथ आते हैं जो ओस comparable रेएज अगे और वो यहां के राज थापित करते हैं तो अपनी कल्चर साथ लेकर नहीं हाते वह होती है उसी को अपने नाम लिख लेते हैं और उसी को थो यह यह रह öए वरना तो लोटके चले जाते हैं है जिस भी चीजस से अमदरह नी होगी उसको अपरी तरफ कर लिया गया है पर है हैं फेस्टिवल कभी बहार से नहीं आते संस्कति कभी कोई लेकर नहीं आता उसको सिर्फ चेंज किया जाता है इसलिए अगर आप क्रेश्ण को कणहें की तरह देखेंगे और गोवधन प्रवत को गोतम का वडदन पबत करकर देखेंगे और व्यपशना साद ना देखेंगे देखेंगे तो फिर आप फुजा पाट करिए और खुब इसमें अपना विरत किची जी और उसको कीजिए पर विरत का जो नियम है ये भी पालिस आया हुआ है दरसल विरत का नाम विरत मारे तो सरकल होता है ये विरत नहीं है ये है वारित वारित का मतलब होता है परे रहता हूं यानि के दूर रहता हूं किन से दूर रहता हूं वारित का मतलब है जो बुराईयां है उन से दूर रहता हूं तो कौन सी बुराईयां पांच बुराईयां बुद्रे बताई हैं जिनको वारित नियम बोलते हैं और हर आदमी से कहा जात पांच बातां यह नहीं कहेगा वो कभी भी उनको घ्रन नहीं करेगा कभी भी उनको नहीं खाएगा तो यहां उनकी प्रेक्टिस कराई जाती है कि 24 गंटे के अंदर आप पांच नियमों का पलन करो तो 24 गंटे तक आपको इनमें से कोई काम नहीं करा खाने की बात नहीं है ल वारित नियम नहीं खाने चाहिए आपको तो वारित नियम थे उन्हीं को कहते हैं कि यह वर्ती है और वो वारित नियम पुरी दुनिया जानती है वो पांच नियम है जो नहीं करने है चोरी नहीं करनी है वेवचार नहीं करना है नसा पता नहीं करना है जूट नहीं बोलना है और हत्या नहीं बोलनी है इसको पंचो सीर बोलते हैं और पांचो जो सीर हैं जो पांचो नियम है इनको वारित नियम के नहां से जाना जाता है और इसकी एक कंडिसन है कि कोई भी आदमी ये नहीं कह सकता कि मैं चार नियम मानूंगा और पांचो नहीं मानूंगा ये पांचो वौका रहना है वर्टी रेना पांच नहींका कड़ाई साफ-साफ कहा है कि जो लोग को शीखते हैं उन्हें खाने की मात्रा का ग्यान होना चाहिए, 20% खाना हमें से कम खाना चाहिए और भिक्वों को दुपेर 12 बज़े के बाद में सिर्फ गुड़का सरवत लेना चाहिए या थोड़ा बहुत हलका हुलका जहां जैसा मिले वो लेना चाहिए इसके लावा भिक्वों के लावा और किसी के नियम नहीं है पर जो उपस्त करता है जो अपना घर छोड़के उपवास करता है बुद्विहार में उसके लिए खाने का नियम वही है जो भिको के लिए है तब वहाँ वो एक दिन की और दो दिन की टेनिंग में जाता है इसलिए ये जो सारी चीजें हैं जितनी भी है अगर आप इसको ध्यान से देखोगे सुनोगे और जानोगे और पाओगे तो जैसे बावसाब अंबिटकर ने कहा है कि हमें 22 करना पड़ेगा पर कोई बुद्धी जीवी है और जो रिसर्ट में जाना चाहता है जो खोज करना चाहता जो देखना चाहता है तो खोज करेगा तो जड़ा अपनी मिलेंगे इसको तो आपको छोड़ देना चाहिए तुरन क्योंकि बावसाब बिटकरने का है पर अगर न ना चोरी घरन करूंगा या करूंगी ना मैं हत्या घरन करूंगी ना करूंगी कोई कीट भी नहीं बारूंगी ना मैं वेफचार करूंगी ना मैं करूंगा ना ही मैं नशापता करूंगी और करूंगा सब लोग ना ही मैं जूट बोलूंगी और ना जूट बोलूंगा ये सब्सक्राइब कोई आश्क्राइब रह सकते तो रह लीजिए अगर एक दिन आदी भूका रहता है तो उसके सरीर का जो सिस्टम है वह दुबारा से रीफ्रेस हो जाता है ऐसा साइंस बताती है पर भूके रहने का नियम बुद्ध ने कभी नहीं बताया और नहीं कहा पर वार करी है मानें तो अपनी समझ के मानें और छोड सकें तो छोड़ कर ना वग stay ऑगास ना रहेगा वास ना बजेगी बासनी हमारे और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती अगर आपको लगता है कि धमकी वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगम सरेण गच्छामी संगम सरेणन गच्छामी बूतियं पिभुद्धं सर्ण गच्छामी बूतियं पिभुतन सर्णन गच्छामी दूतियं पी धंम्मं अर्सर्ण गच्छामुं दूतियं पी भंमं सर्नं गच्छामुं पूतियों पी संगों सेलों बच्छाम। दोपियं पी संगं सर्णं कच्छाम। ततियों पी बुद्दों सेलों बच्छाम। ततियों पी बुद्दं सर्णं कच्छाम। ततियं पी धम्ममर सेनु गच्छाम। साथू, साथू, साथू